Hey guys, कैसे हो तुम लोग, welcome back to education भाहिया, आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले है, A Tiger in the Zoo chapter को, और इसे लिखा है Leslie Norris ने, किसने लिखा है, Leslie Norris ने, इस नाम को अच्छे से याद रखना हो सकते हैं तुमारे एक्जाम में पूछ लिया जाए, इस पोएम में हम एक टाइग क्या है, तो basically stanza 1, 4 और 5 में तुम्हें ये बताया गया है कि Tiger का present condition क्या है, और stanza 2 और 3 में ये बताया गया है, कि आखिर एक Tiger को कैसा होना चाहिए, तो चलो, पोएम का explanation स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले stanza में हमें ये बता चलता है कि एक Tiger जूम में बंद है, और उसका पू बहुत ही जादा quietly अपने cage में इधर से उधर मूव कर रहा है, और वो इतना जादा quietly इसलिए मूव कर पा रहा है क्योंकि उसके जो पाउज है, उसके जो पंजे है ना वो बहुत ही जादा thick और soft है, थिक का मतला मोटा, लेकिन मोटा होने के साथ साथ वो बहुत ही जादा soft ह बिल्कुल मकमल की तरह, अब क्योंकि वो जो tiger है उसका जो pause है वो बहुत ही जादा soft है, इसलिए वो बहुत ही जादा quietly move कर पा रहा है, लेकिन वो जो tiger है वो अंदर से बहुत ही जादा गुस्सा है, ऑविसली गुस्सा हो कभी क्यों नहीं क्योंकि वो तो jungle में जाना चाता ह उसका घर तो jungle है, उसे चार दिवारी के अंदर नहीं रहना है, अब हम लोग बढ़ते है stanza 2 में, उससे पहले मैं यह बता दू कि मेरे घर के आसपास थोड़ा पार्टी साटी चल रहा है, तो थोड़ा background noise को ignore कर देना, अब जैसा कि मैंने तुमें बताया था कि stanza 2 और 3 में हमें यह पता चलेगा कि आखिर actually में उस tiger को कहा और कैसे होना चाहिए, तो stanza 2 में हमें बताया जा रहा है, हमें यह पताया जा रहा है कि अगर वो tiger अजाद होता तो अभी किसी जंगल में होता, और उसी जंगल में वो किसी water hole का मतलब होता है river या फिर pond तो उसी जंगल में क जपटा मारेगा और उस deer को अपना सिकार बना लेगा, अब तुम लोग सोच रहे होगे यार यह तो बहुत बुरी बात है, वो बिचार मासूम को खा लेगा, अच्छा वो kg में, देखो बुरी बात तो मतलब नहीं कह सकते इसको क्योंकि यह एक ecosystem का पार्ट है, तो अगर व खुमते घुमते अपने जंगल के आस पास के विलेज़ेज में जाता, जाता वहां पे दाहारता और अपने वाइट फैंक्स, वाइट फैंक्स का मतल cham होता है लंभे- लंबे दातो, और खास कर साथी में पंजो को दिखा कर लोगों को ड satisfy यहां पे अपने यह पता चलता है in Stainzha 4 में, कि यह जो Tiger है, यह अजाद होता, तब तो जंगल में गुम रहा होता, तब तो हीरन का सिकार कर रहा होता, लोगों को जाके विलेज में डारा होता, लेकिन यह अच्छली कहां पे, यह तो behind the bars है, मतलों concrete के सिल में बंद है, इसलिए इस Tiger की जितनी भी बाग जाएगा नि बाग पाएगा कहने को तो यह ताइगर जो है वो जंगल कर आ जाए लेकिन यहां पर इसकी कोई इजत नहीं है लोग आ रहे इसके उपर हस रहे है फोटो गीच रहे और निकल जा रहे और आप विसली कि तुम जब जब गई होगे तो लिये होगे ना पेतरोलिंग कार सा्ती है क्या काम होता है यह देखने आती की को है जांगल से इनावर भाग तो नहीं गया या पर जेंगल में कोई जानवर के साथ कुछ कंड वांट तो नहीं हो गया यह यह सब देखने आती है बईसक्त और का सुनता अब यहां पर तूम Chest Musch और यहां पर लिखा गया है कि वगो गईर है अपने बARS मेरेऊप़ को कि यह नहीं है कि तो छी बोहत ज्यादा घंच다가 मुझेस करना लांग गुफी है मेरे बगल में बैठा हुआ है वो एक डॉग है और और कुछ बोलने के नहीं है ठीक है इस तरह से तुमारे यह जो चाप्टर यह जो पुम है यह खतम होता है आइनो बहुत ही जादा इंट्रेस्टिंग और बहुत ही जादा चोटा सपोयम ता अगर तुम्हें मजाया तो वीडियो का लाइक करना चाल कर सबस्क्राइब करना और ऐसी तुमें क्लास 10 की वीडियो देखनी है तुम अपलोड कर चुका हूं तुम डिस्क्रिप्शन में ज